जब तक प्रियंका गांधी पिड़ित परिबार से नहीं मिलती तब तक वापस नहीं लोटेंगी ये बात उन्होंने साफ की है और एक बार फिर से उन्होंने सरकार परतंच कसा की सरकार डरती है मैं सिर्फ ओफेस से अपने घर जा सकती हूँ, घर से ओफेस जा सकती हूँ, इसके अलावा अगर मैं कहीं भी जाती हूँ तो मुझे रोकने की कोशिश की जाती है विवेक तरिपाथी मेरे सहयोगी स्पर्टर फोन लाइन पर मौजूद है विवेक प्रियंका गांधी को हिरासुक में लिया गया है, ताजा अपडेट इस वक्ते क्या है, कहां ले जा रही है पुलिस प्रियंका गांधी को? विवेक प्रियंका गांधी के चक्कर में यहां पर कानूल वस्ता वावित हो जाए तो चारों तरफ से क्विर दिया गया है, विवेक दो बंद कर दिये गए और बाहर बैरिकेटिंग लगी है और इस पूरे मसले पर अजे कुमार ललू का क्या बयान है, सुनते हैं निया नहीं देना चाहती है, कहीं न कहीं किसी मामले को छुपाना चाहती है और पिछले दिनों कस्टडियल लगबक 1300 से अधिक महते हों, इकौन है जिम्मदार? कास होई है सरकार? केवल ब्रांडिंग और होर्डिंग से सरकार चलेगी, नयाय नहीं मिलेगा इस सरकार में, कानून वे अस्था पेल हो जायएगी अभी क्या करेंगे आगे? जाएंगे? बिना मिले नहीं कब जाएंगे तो अजये कुमार लल्लू को आपने सुनावन होने कहा कि जब तक हम परिबार से नहीं मिलते तब तक हम वापस नहीं लॉटेंगे विवेक मेरे सहीोगी लगातार बने हुए हैं फोन लाइन पर विवेक अजये कुमार लल्लू का बयान भी सामने आ चुका है कि हम वापस नहीं जाने वाले हैं किस तरीके के वहाँ पर इंतिजाम है और एक्शन इस वक्त कॉंग्रेस की तरफ से क्या दिखाई दे रहा है क्या इस तरीके की स्थिती वहाँ पर दिखाई दे रही है क्या कि अंतिन संस्कार होने के बाद क्योंकि एक तरफ हम तस्विरे भी दिखा रहे थे कि मृता के युवा कांटम संसकार क्या जा रहा था क्या उसके बाद कॉंग्रेस को आगे जाने की ज्वाज़त मिल सकती है इस तरीकी किस्थिती आप वहाँ पर देख पा रहे हैं प्रियंका गांटी को जाने देंगे लेकिन वहाँ पर हालवात अभी वेकाबू है बहुत सारे लोग घचा है बालमी की समाचुकि आज बालमी की जैन्दी भी है इसकी आक्रोश जो है वो दोगना हो गया है और वहाँ धीड घचा है लोग अपनी दिमांड को लेकर अड़ वहाँ का पुलिस प्रशातन जो है वेवस्ताय समालने की बोशिश करा है तो प्रियंका गांटी के वहाँ जाने से अचानक महौल भलक चक्का है ऐसा प्रशातन के इतिकारियों का कहिना है जिवकर वो चली गई तो वहाँ महौल भलक जाएगा और हिंसा हो सकती है इसलिए प्रशातन को रोका गया है पहले यह था कि जब अंतिन संस्कार हो जाएगा उसके बाद आपको यहां से चोड़ेंगे और जाने देंगे आप आगरा जाएंगे वहां लोगों से मिलें इसे प्रशातन को शातन को पोई आपती है लेकिन जब यह देखा गया कि वहां महौल आप लगों के लिए देखा सब्सक्राइब यहां मिलागों आपको यहां में लग यहां में लगवाई हुई इसके पर यहां मिलागों है पर यहां पर भी तमाम भीर उनके साथ में हैं तो हो सचाहिक यहां पर कुछ उनके करावाई की जाए और उनको पुलिस दाइम में ही नजर बंद एक तरह से खिरासत पर रखा जाए जब तक यह मामला शांत रही होता है तब तक जो शाचन है प्रशातन है और किसी भी तरह इस मन्शा म प्रशा में नहीं है कि प्रियंका गानी यहां से निकल कर सीदे आगरा पहुचें पर आगरा में जो माहौल बढ़ा हुआ हुआ है उनके जाने की बज़े से कोई ऐसे हाला पाईदा हो जाए इससे कानून वहुस्ता संक्टक में आ जाए और प्रदेश इसांती वहुस्ता यह फिरारे में पश्चेंतों कि प्रदेशनों और प्रदेश उस सीदा खुचान में ऊच्चा स्राइब इससे मिला तो स्विपम्यों पूस्ता अग्री न फॉलकुल और क्योंकि विवेक चुनाओ भी पास है तो ऐसे बे जाहिर तो और फाइदा मिले का प्रियांका गांधी को जसे तरीके से कॉंग्रेस को मजबूतकरने का काम लगातार कर रही है लखीम पुरकांट के बाद से ऐसे में अब देखना हुगा कि क्या वो आगरा पहुचती है आप नज़र बना के रखिए आगे भी आपसे अपडेट लेंगे फिलहाल के लिए आपका बहुत शुक्रिया विवेश तमान जानकारी के लिए